Hello friends, I am Anmol. Friends, इस वीडियो में हम बात कर रहे हैं central university Guru Ghasidas university Bilaspur की। फ्रेंड्स, अगर आप इस यूनिवर्सिटी में एडमिशन लेना चाहते हैं तो आपके लिए बहुत अच्छी न्यूज़ है, क्योंकि इस यूनिवर्सिटी में सीयूईटी के लिए एप्लीकेशन फॉर्म की डेट आ गई है। एप्लीकेशन फॉर्म कब फिल कब होंगे, सेकंड आपके एग्ज़ाम कब होंगे, आपका एडमिट कार्ड कब आएगा, है ना। तो आपकी डेट आ गई है। तो जैसे कि आप देख पा रहे होंगे स्क्रीन पर आपको दिख रहा है, राष्ट्रीय परीक्षा एजेंसी यानी नेशनल टेस्टिंग एजेंसी ने जो है वो नोटिस जारी किया है, जो कि पब्लिक नोटिस है। 9 फरवरी 2023 को ये नोटिस आया है। सेकंड नंबर आपको ये जानना है कि ये ओनली यूजी के लिए है, अभी पीजी के लिए अपडेट नहीं आई है, तो यूजी वालों के लिए है। यहाँ पे जब नीचे आप जाएंगे तो यहाँ पे आपको मिल जाएगा आवेदन पत्र ऑनलाइन जमा करना, है ना। तो एप्लीकेशन फॉर्म जब आप जमा करेंगे तो उसकी डेट क्या है, उसकी डेट है 9 फरवरी से 12 मार्च 2023 तक, जो कि रात्रि 9 बजे तक रहेगी, है ना। तो वैसे मोस्टली 12 बजे तक रहती है, लेकिन यहाँ पर 9 बजे तक दी हुई है, तो ये चीज़ आपको ध्यान रखना है, 9 फरवरी से 12 मार्च। सेकंड हम बात कर लें कि आपकी जो फीस सबमिट की डेट क्या होगी, तो वो है आपकी 12 मार्च 2023 रात्रि 11:50, है ना। तो 11:50 पीएम तक आपका यह टाइम रहेगा, लिंक ओपन रहेगी 11:50 तक। आप जो है वो अपनी फ़ी पे कर सकते हैं credit card, debit card, net banking, UPI के माध्यम से। हम बात करें करेक्शन डेट की, है ना, तो विवरण में सुधार, तो ये कब है, ये है 15 मार्च से 18 मार्च 2023 तक। तो फ्रेंड्स 15 मार्च से 18 मार्च के बीच आपको फॉर्म, जो आप ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म फिल करेंगे, अगर इसमें आपकी कोई भी मिस्टेक हो जाती है, कोई भी मान लीजिए वो आपके नेम में मिस्टेक है, एप्लीकेशन में कोई भी मिस्टेक है, आपको कोई चॉइस डोमेन चॉइस करने में अगर कोई मिस्टेक है, कोई भी आपकी मिस्टेक है जो आप उसका जो है वो सही करवाना चाहते हैं, तो आप 15 मार्च से 18 मार्च के बीच करवा सकते हैं। इसके बाद बात करें कि आपके जो परीक्षा शहर के सेंटर है ना, जो आप कहते हैं ना सेंटर लगा इस सिटी में, तो परीक्षा शहर की घोषणा कब की जाएगी, तो वो होगी तीस, तीस अप्रैल 2023 को, यानी 30 अप्रैल को आ जाएगी। इसके बाद एनटीए की वेबसाइट के प्रवेश पत्र डाउनलोड करना, यानी आपके जो एडमिट कार्ड है वो एडमिट कार्ड पहली चीज़ तो कब डाउनलोड होंगे, तो वो होंगे मई के दूसरे सप्ताह में, यानी आपको एक डेट, पर्टिकुलर डेट नहीं दी गई है, है ना, आपके मई के दूसरे सप्ताह में होंगे। अब बात कर लें कहाँ से होंगे, तो वो होंगे एनटीए की ऑफिशियली वेबसाइट से होंगे, है ना। दोनों चीज़ें क्लियर हो गई। अब जब इसकी पर्टिकुलर डेट आती है तो आपको इन्फॉर्म किया जाएगा। इसके लिए चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। एडमिशन चाहिए है तो चैनल को सब्सक्राइब करना होगा, क्योंकि आपको हर एक अपडेट डेट यहाँ वहाँ होती रहती है, कभी भी चेंज हो जाती है। जैसे मान लीजिए इसी बार का कितनी जल्दी से डेट आई गई है एप्लीकेशन फॉर्म फिल करने की, बल्कि लास्ट टाइम बहुत लेट हुई थी, तो यहाँ वहाँ होता रहता है, है ना। अभी जो एग्जाम की डेट एनटीए ने घोषित की थी वो थी 15 मई, लेकिन अब बढ़ गई है, वो गई है 21 मई। तो यहाँ वहाँ चीज़ें होती रहती है। तो ये अपडेट के लिए आपको चैनल को सब्सक्राइब करना होगा, क्योंकि हर एक अपडेट यहाँ पर आपको दी जाती है। इसके बाद हम बात कर लें परीक्षा की तिथि, तो वो है 11 मई 2023 से। लास्ट डेट क्यों नहीं लिखी है? वो इसीलिए नहीं लिखी है क्योंकि आपका जो वो एग्ज़ाम है बहुत लंबे चलते हैं, एक दिन में पेपर नहीं हो पाता है। जैसे लास्ट टाइम वन मंथ चले थे, है ना, तो ऐसे ही लगभग जो है वो ऐसे ही चलते हैं। जितने आप लोग अभ्यर्थी जितने होंगे, जितने स्टूडेंट पेपर देंगे, उनकी संख्या के अकॉर्डिंग जो है वो पेपर चलते हैं। तो इसीलिए यहाँ पर एक करेक्ट डेट नहीं दी है। इसके बाद में रिकॉर्ड की गई प्रतिक्रिया और आंसर कुंजी का प्रदर्शन। देखो, जब आप एग्ज़ाम देंगे तो एग्ज़ाम देने के बाद आपने कितने जो है वो आपका पेपर जो आपका देंगे आप, वही का वही आपको आपकी वेबसाइट पर मिल जाएगा। यानी सी यू टी की जो ऑफिशियली वेबसाइट है, यहाँ पे आप जब आप लॉगिन करेंगे तो वहाँ पे आपको सारी चीज़ें आपको मिल जाएंगी। आपने कितने सही किए, कितने गलत किए, आपको अपनी जो है वो आंसर सीट देखने को वहाँ पर मिल जाएगी। इसके साथ साथ ऑफिशियली जो आंसर की है वो भी वहीं पर आ जाती है। तो आंसर की रिलीज़ की जाएगी आपकी। अभी वो डेट नहीं आई है, पहले आपका एग्जाम होगा, इसके बाद ही उसकी डेट आएगी। अगर हम ऑफिशियली वेबसाइट की बात कर लेते हैं तो आपके वो N T A dot A C dot in, ये एक ऑफिशियली वेबसाइट है एन टी ए की। और अगर हम पर्टिकुलर सी यू टी की बात करें तो सी यू टी के लिए आपकी है C U T dot Samarth dot A C dot in, ये ऑफिशियली वेबसाइट है, आप यहाँ पर लॉगिन कर सकते हैं। इसके साथ साथ अगर हम बात करें कि आपका रिजल्ट, तो आपका रिजल्ट इन्हीं वेबसाइट पर जो है वो घोषित कर दिया जाएगा। जैसे ही आता है आपको हर एक चीज़ की अपडेट यहाँ पर मिलती रहेगी। तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। इसके साथ साथ एक इंपॉर्टेंट चीज़ है वो ये है कि आप सी यू टी यू जी का पेपर कितनी भाषाओं में दे सकते हैं, कितनी भाषाओं में आयोजित किया जा रहा है। तो सी यू टी का जो पेपर वो तेईस भाषाओं में आयोजित किया जा रहा है, यानी अंग्रेजी, हिंदी, असमिया, बंगाली, गुजराती, कन्नड़, मलयालम, मराठी, उड़िया, पंजाबी, तमिल, तेलुगु और उर्दू में आयोजित की जाएंगी। आपको इन तेरह भाषा में से जो भी भाषा आती है, जो भाषा अच्छे से आती है, आप उसमें अपना पेपर दे सकते हैं। तो I hope friends कि आपको समझ आया होगा। इसके साथ साथ आपको एक चीज़ का ध्यान रखना है, जो आपका एग्ज़ाम है वो नेशनल लेवल का एग्ज़ाम है, एनटीए करवा रही है, तो पेपर थोड़ा सा आपका क्या हो जाता है, लेवल थोड़ा सा बढ़ जाता है और ऑल इंडिया के बच्चे अप्लाई करते हैं तो सभी बच्चे एग्ज़ाम भी देते हैं ना। तो उस चीज़ में आपको ध्यान रखना, अपनी तैयारी बहुत बेहतर करनी, हल्के में बिल्कुल नहीं लेना है। तो इसके लिए आपको बहुत अच्छी प्रिपरेशन करनी है। अगर हम सिलेबस की बात करें तो सिलेबस चैनल पर अपलोड है, आप प्लीज़ चैनल पर विजिट करें, वहाँ पर सेपरेट प्लेलिस्ट होंगी, आप वहाँ पर जाकर आप देख सकते हैं। सीयूईटी प्रिपरेशन करके आपको वीडियो मिलेगी, वहाँ से आप सिलेबस देख सकते हैं। इसके साथ साथ आप सर्च करके भी देख सकते हैं, यूनिवर्सिटी के ऑफिशियली वेबसाइट से भी देख सकते हैं। सेकंड टाइम आपको क्या करना है, आपको ऑनलाइन फॉर्म भरते टाइम ध्यान रखना है कि आपको यूनिवर्सिटी के क्राइटेरिया के अनुसार ही आपको फॉर्म फिल करना है। अगर आप एप्लीकेशन फॉर्म जो आपकी यूनिवर्सिटी है, आप जो अप्लाई कर रहे हैं गुरु घासीदास यूनिवर्सिटी, तो गुरु घासीदास यूनिवर्सिटी के अकॉर्डिंग अगर आप फिल नहीं करते हैं, उन्होंने इस यूनिवर्सिटी ने बताया मान लीजिए कि section first, section second, section third, आपको कहाँ कहाँ ये तीनों सेक्शन करने हैं, कहाँ नहीं करने हैं, तो ये चीज़ आपको ध्यान रखना है। यानी कि कोर्स का जो क्राइटेरिया है आपको उसी के अकॉर्डिंग फॉर्म फिल करना है। अगर आप क्राइटेरिया के अकॉर्डिंग फॉर्म फिल नहीं करते हैं तो आपको एडमिशन नहीं दिया जाएगा। बहुत सारे बच्चे हैं जो गलती करते हैं, लास्ट टाइम भी बहुत सारे बच्चों ने गलती की थी, तो आप ये गलती ना करें, आपको ये गलती सुधारने का मौका नहीं दिया जाएगा। तो फॉर्म फिल करते टाइम ध्यान रखें। आप यूनिवर्सिटी का क्राइटेरिया की सेपरेट वीडियो बनी हुई है, चैनल पर अपलोड है, वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक भी प्रोवाइड कर दी जाएगी, तो आप वहां से भी देख सकते हैं। बाकी आप चैनल पर विजिट करके ज़रूर देखें, सेपरेट कोर्स की वहां पे बताई गई है, सिलेबस बताया है, क्राइटेरिया बताया है, तो आप वहां पे जाके देख सकते हैं। तो फ्रेंड्स ये तो हमने बात की। थर्ड हम बात करते हैं प्रेपरेशन की। तो आपको प्रेपरेशन कैसे करनी है और कहाँ से करनी है, तो सबसे पहले आप जान लें कि जो आपके क्वेश्चन होंगे वो क्लास ट्वेल्थ के लेवल के होंगे, क्लास ट्वेल्थ का ही सिलेबस यहाँ पर पूछा जाएगा। नेक्स्ट है एमसीक्यू, आपसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तो थ्योरी आपको ट्वेल्थ की बुक से पढ़ लेनी है। इसके साथ साथ बेस्ट बुक है सक्सेस मंत्र बुक, है ना, तो ये बुक आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट यहाँ पर रोल अदा करती है, क्योंकि आप देख पा रहे होंगे आपने थ्योरी बहुत ज़्यादा पढ़ ली है ट्वेल्थ क्लास में, तो अब आपको एमसीक्यू क्वेश्चन पढ़ना है, प्रैक्टिस करनी है, है ना, पास्ट पेपर सॉल्व करने हैं, तो ये तीनों चीज़ें आपको एक ही बुक में मिल जाती हैं, ऑल इन वन बुक है। आपको इसमें section first language, section second domain, section third general test, तीनों सेक्शन आपको इस बुक में मिलेंगे। सबसे अच्छी बात इस बुक की प्लस पॉइंट की बात कर लें तो हिंदी और इंग्लिश दोनों भाषा एक ही बुक में है, यानी दो ही भाषी, यानी उसी बुक में हिंदी भी है, उसी बुक में इंग्लिश भी, यानी एक ही पुस्तक आपको खरीदनी है, दोनों लैंग्वेज मिल जाएंगी, आपको सिलेबस मिल जाएगा, पैटर्न पेपर का पैटर्न मिल जाएगा, कितने जो है वो कितने नंबर किस सब्जेक्ट से पूछे जाते हैं, आपको हर एक चीज़ वहाँ पे मिल जाएगी। आप जब वो फॉर्म फिल कर रहे हैं, आपकी फॉर्म फिल करने की सारी प्रोसेस वहाँ पे बताई गई है, तो ये सभी चीज़ें आपको मिल जाती हैं। आप इस बुक को अपनी आसपास की स्टेशनरी से परचेज कर सकते हैं, या एक व्हाट्सएप नंबर मैं आपको बता रही हूँ, eight five one eight zero four nine three zero zero, इस नंबर पे आप व्हाट्सअप कर कर आप ये बुक परचेस कर सकते हैं। आपके होम डिलीवरी आपको दी जाएगी, वो भी बिल्कुल फ्री, आपसे कोई भी चार्ज होम डिलीवरी का नहीं लिया जाएगा, तो डिलीवरी चार्ज बिल्कुल फ्री है। आप चाहें तो इस कॉन्टैक्ट नंबर से अपने घर भी बुक मंगा सकते हैं। आप फ्लिपकार्ट से ऑर्डर करके मंगा सकते हैं, आप अमेज़ोन से ऑर्डर करके मंगा सकते हैं। तो ज़्यादा से ज़्यादा आप जल्दी से जल्दी बुक परचेस कर लें, है ना, जिससे आप अच्छी से तैयारी कर पाएँ। तो बहुत ही कम प्राइस में बुक अवेलेबल है, ज़्यादा महंगी भी नहीं है, तो आप देख सकते हैं। और अगर कोई चेंज होता है या कोई अपडेट आती है तो आपको इसी चैनल पर दी जाएगी। इसके साथ साथ लाइव क्लासेस भी यहाँ पे फ्री चलाई जाती है। तो आप जिस भी कोर्स की तैयारी कर रहे हैं हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं और चैनल पे सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें, क्योंकि चैनल पे आपको हर एक अपडेट सबसे पहले दी जा रही है। फ्री तैयारी आपकी यहाँ पे करवाई जाएगी। तो फ्रेंड्स, चैनल को सब्सक्राइब करें, कमेंट करें, वीडियो कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताएं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में न्यू अपडेट के साथ।